कॉंग्रिस ने का भाजपा सरकार में कुशासन एवं ब्रष्टाचार चरम परे इसलिए कॉंग्रिस को सडकों पर उतरना पड़ रहा है सिंगरॉली में कॉंग्रिस ने भाजपा सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर राश्पाल की नाम ग्यापन सोपा सराई में कॉंग्रेस ने भाजपा सरकार के कुश आशन एवंभरष्टाचार के खिलाफ धर्ना प्रदशन किया कॉंग्रेस नेताओं ने भाजपा सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि भाजपा सरकार लोगों के लिए हितैशी कभी नहीं हो सकती क्योंकि भाजपा के नेत करनी और कथनी में बहुत अंतर हुता है मोधी जी को चाय बेचते हुए किसी ने नहीं देखा होगा लेकिन रेलवे को बेचते हुए देश ने लेखा है सीधी सिंग्रॉली सड़क जो कई वर्षों से बन रही है वो आज तक नहीं बन पाई है वक्ताओं ने कहा कि कमलनाथ मे देश में बनती है वैसे ही सौ रुपे में सौ यूनिट बिजडी दी जाएगी ब्लाक कंग्रेस कमेटी सरही के आयोजन में हुआ धर्णा प्रदर्शन मन्नी मुख्यतित हमारे पूरु मंत्री वंसमानिक्षा बार्माजीत है और में था बाकि हमारे से भी कंग्रेस प्रदेश के उसमें है राजिपाल जी के नाम से है उनको हम यहां से भेज देंगे और उसकी हुजानकारी जिला कंग्रेस कमेटी को देलेंगे मांगे जो हमारे से होगें है वो कारी 53 पॉइंट की है तिन 34 विंदु का मांगपत्र हम लोगों ने सजिएम साहब को दिया है राजपाल का नाम सम भोदित टारह से इस जिएम से आक टेद्व सर्याइग उनको हम लोगों ने मांगपत्र दिया है मांग पत्र के पे निरा करनं के लिए उन्होंने 15 समय मांगा है तमाम इतनी समस्या ताहिए कर साहित कुछ जोग कंपनियों की समस्या होता है सरकार की दोरा उपन की समस्या हो इन तमान समस्याओं को लेकर के हम लोगों ने मांग पतर दिया है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेशन हम करते हैं सट्य का अनवेशा दखल नियूज आपके हद में आप देख रहे हैं दखल नियूज